मैं इस वीडियो में मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कौन सा syllabus है, कौन सा पढ़ना है और कौन सा क्वेश्चन आपको नहीं पढ़ना है। इसमें टोटल सात यूनिट बची हुई है, एक यूनिट थी जिस इन्होंने हटा दी। तो पहले यूनिट में आता है आपका चैप्टर नंबर एक आता है, ये class 10th का बता रहा हूँ मैं, rajasthan board का, इस चीज़ का ध्यान रखना भाई। तो बच्चों Unacademy लेकर आया है आपके लिए मोस्ट चैलेंजिंग बैटल, आपके Board Exam की प्रिपरेशन और प्रैक्टिस के लिए Unacademy Combat। इसमें आपका लाइव टेस्ट होगा, आपका इसमें स्कोर कर सकते हैं, सही जवाब देकर आप बहुत सारे पॉइंट अर्न कर सकते हैं। Real-time leaderboard चलेगा, आप किस पोजीशन पर है ये दिखाएगा। के टेन कॉम्बैट फॉर्मेट इस प्रकार है आपके। चालीस मिनट का बोर्ड का एक्सपीरियंस आपको मिलेगा, थर्टी सुपर क्वेश्चन होंगे, सिक्स कॉम्बैट्स हैं इसमें, नेगेटिव स्कोरिंग भी होगी और इंग्लिश एंड हिंदी लैंग्वेज में होगा आपके। डिटेल वीडियो सॉल्यूशन आपको हर वीडियो के हर क्वेश्चन के आंसर के बाद आपको मिल जाएगा। फर्स्ट आपके थर्टी फर्स्ट जनवरी को है इलेवन ए एम। इसके बाद हर पंद्रह पंद्रह दिन बाद आपका ये टेस्ट होगा। और ये है आपका syllabus मैथमेटिक्स का एंड साइंस का, और डिटेल सॉल्यूशन आपको मिलेगा। क्वेश्चन होगा, ये इसका दे रखा है, इस प्रकार से होगा, ऊपर सॉल्यूशन नीचे क्वेश्चन का आंसर आपको देना है। क्वेश्चन आंसर के बाद में आप डिटेल सॉल्यूशन आप देख सकते हो। साथ में बहुत सारे स्टूडेंट जुड़ गए हैं, प्लीज़ आप भी जुड़ जाइए। और फर्स्ट है थर्टी फर्स्ट जनवरी को है इलेवन ए एम। और अगर आपको एनरोल होना है तो ये मेरा कोड है, मेरे चैनल का नाम ही है Mann Ki Ganit। इस कोड से आपको जुड़ना है, Mann Ki Ganit से फ्री में आप वहां पर जुड़ सकते हो और अपनी काबिलियत दिखा सकते हो, एग्जाम दे सकते हो। फर्स्ट रैंक आने वाले को ट्वेल्व मंथ का Unacademy कोर्स मिलेगा, रैंक टू को और थ्री को मिलेगा सिक्स मंथ का सब्सक्रिप्शन, और फोर टू फिफ्टी को मिलेगा वन मंथ का फ्री सब्सक्रिप्शन भी आपको मिलेगा। जल्दी से ज्वाइन हो जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। चैप्टर वन, चैप्टर वन में आपके एक तो new वाले एक्सरसाइज आपको पढ़नी है, new आया ना, new एक्सरसाइज नंबर वन, बस वो पढ़ना है। और इसमें आपके दो पॉइंट इंक्लूड कर दिए गए हैं, तो इनको भी थोड़ा आपको ध्यान रखना है, स्क्वायर रूट और क्यूब रूट, ये जरूर आपको ध्यान होने चाहिए। ज़्यादा बड़े नहीं पढ़ने हैं। क्यूब रूट जो है ना वो आपको सिक्स डिजिट तक पढ़ने हैं और ये वाले आपके फोर डिजिट तक पढ़ने हैं। ज़्यादा बड़े मत पढ़ लेना, क्योंकि वैसे ये चैप्टर आपके ज़्यादा बड़ा नहीं है। वन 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 और टू मार्क्स, तीन क्वेश्चन एक एक नंबर के, एक क्वेश्चन आपके दो नंबर का आएगा। तो ज़्यादा बड़े बड़े मत पढ़ना भाई, छोटे छोटे पढ़ लेना ताकि ज़्यादा ईजी रहेगा। तो ये आपके चार डिजिट तक आ सकता है और ये आपके छः डिजिट तक, इससे बड़ा नहीं आएगा अभी आपके एग्जाम में, क्योंकि दो नंबर में बहुत बड़ा हो जाता, इतना बड़ा आता नहीं है आपके।
अब है यूनिट थर्ड, इसमें आपके चैप्टर नंबर तीन पढ़ना है, जिसमें एक्सरसाइज नंबर 3.1 पूरा आएगा, 3.3, 4, 5 ये पूरी आएगी कंप्लीट। और मिसलेनियस में कौन से क्वेश्चन आएंगे, जो इनकी एक्सरसाइज में है वही क्वेश्चन पढ़ने हैं। मतलब कि आपको एक तो भाग करने, डिवाइड करने वाला क्वेश्चन आपको नहीं पढ़ना है, और एक H C F L C M वाला क्वेश्चन आपको नहीं पढ़ना है, इसका ध्यान रखना है। चैप्टर फोर में ओनली ग्राफ आएगा, वही ग्राफ जो आपके लास्ट ईयर भी था, नॉर्मल ग्राफ आएगा। इसमें 4.2 वाला कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, इसमें एक्सरसाइज 4.2 के रिलेटेड कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। गलती से मॉडल पेपर में आ गया है तो आपके नहीं आएगा, टेंशन फ्री रहना है, क्या नहीं आएगा। सात परसेंट लिखा हुआ है, असमिकाएं नहीं आएगी आपके, मतलब ये जो आपका पॉइंट है 4.2 वाला नहीं आएगा। अब आते हैं चैप्टर नंबर फाइव में, इसमें आपके एक्सरसाइज 5.1 पूरा पढ़ना है, 5.2 भी पढ़ना है, और इससे संबंधित आपको एग्जाम्पल भी पढ़ने हैं। एग्जाम्पल का भी ध्यान रखना है, चाहे ये चैप्टर है चाहे कोई भी चैप्टर हो, एग्जाम्पल का भी खास तौर से ध्यान रखना है, एग्जाम्पल भी ध्यान रखना है। और मिसलेनियस फाइव में आपके एस एन वाले क्वेश्चन को छोड़कर, जिसमें भी एस एन पूछा गया है, एस एन वाले क्वेश्चन को छोड़कर सारे क्वेश्चन आपको तैयार करने हैं, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। अब हम नेक्स्ट लेते हैं आपके जो है थर्ड यूनिट है। थर्ड यूनिट में आता है आपके chapter number six, seven and eight. Six में बस आप ये चीज ध्यान रखो भाई, टेबल याद कर लो, बाकी तो अब आपको वैल्यू पुट करोगे, मल्टीप्लाई डिवाइड सॉल्यूशन करना वो तो आपको आना ही चाहिए। मेन क्या है, ये टेबल है, ये टेबल आती है, पूरी एक्सरसाइज है कंप्लीट, कुछ भी नहीं छूटा इसमें से। चैप्टर नंबर सिक्स ऐसा है, इसमें से कुछ भी डिलीट नहीं हुआ है, और यहाँ पर भी कुछ भी डिलीट नहीं हुआ, ये भी पूरा आएगा और ये भी पूरा आएगा। बस चैप्टर सेवन में आपके एक्सरसाइज नंबर सात पॉइंट दो, सेवन पॉइंट टू ये हट गई है आपके, तो सेवन पॉइंट वन और उसके एग्जाम्पल दोनों ही करने हैं आपको, और सारे फॉर्मूले भी आपको याद रखने हैं जिससे आप सारी आइडेंटिटी आराम से प्रूव कर सको। तो फॉर्मूले वगैरह आप थोड़ा याद करना, तब जाके आपके अच्छे नंबर आएंगे, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। अब है आपके फोर्थ यूनिट। फोर्थ यूनिट में आपके आते हैं पांच चैप्टर, फाइव चैप्टर आते हैं, ten, eleven, twelve, thirteen and fourteen. देखो टेन में क्या क्या पढ़ना है बता देते हैं भाई। एक्सरसाइज टेन पॉइंट वन में ये वाले क्वेश्चन, फर्स्ट सेकंड, फिर फिफ्थ सिक्स सेवन एट नाइन, पांच से नौ पूरा पढ़ना है। और टेन पॉइंट टू में आपको ये वाले क्वेश्चन पढ़ने हैं, two three four five and seven. Six नहीं पढ़ना है, फर्स्ट नहीं पढ़ना है ऐसे, मतलब जिसके अंदर भी इन सेंटर, सरकम सेंटर, ऑर्थो सेंटर, ये सब आते हैं ना, वो आपको नहीं पढ़ने, सेंटर सेंटर वाले नहीं पढ़ने हैं भाई आपको। तो मैंने सेंटर वाले हटा दिए हैं। मिसलेनियस में से ये वाले क्वेश्चन है जो आपको पढ़ने हैं।
अब आते हैं चैप्टर नंबर 11 में। इसमें आपके 11.1 and example and theorem, 11.2 example theorem, exam और ये वाली, और कुछ भी नहीं पढ़ो ना तो मिसलेनियस के बस ये वाले क्वेश्चन तैयार कर लो, क्योंकि आपको क्या करना, अथवा मैं कोई दूसरी एक्सरसाइज पढ़ लेना, ये और में कोई एक्सरसाइज आएगी ना दूसरी, वो पढ़ लेना भाई। चैप्टर नंबर 12, इसमें आपके एक्सरसाइज 12.1, 2, 3 और मिसलेनियस के 1 टू 20 तक पढ़ना, ज्यादा मत पढ़ना, 1 टू 20 तक खूब है। इसमें साइक्लिक क्वाड्रिलेटर आपको नहीं पढ़ना है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटर आपको नहीं पढ़ना है। चैप्टर नंबर 13, इसमें ओनली 13.1 तक ही पढ़ना है, 1 या उससे पहले के एग्जाम्पल थ्योरम पढ़ने हैं आपको, 13.1 तक ही चलना है या उससे पहले के एग्जाम्पल और थ्योरम पढ़ने हैं। चैप्टर नंबर 14, इसमें आपको एक्सरसाइज 14.1 के क्वेश्चन नंबर 1 टू 9 तक, और इससे रिलेटेड कोई एग्जाम्पल है ना, वो एग्जाम्पल भी कर लेना भाई। 1 टू 9 तक ही पढ़ना है, 10 और 11 वाला जो एग्जाम्पल क्वेश्चन है ना वो नहीं पढ़ना है आपको, और 14.2 भी आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। फिर नेक्स्ट आता है अभी आपके चैप्टर नंबर आपके 15 है, तो 15 में मैंने बता रखा 15.1 पूरा पढ़ना है और इसके एग्जाम्पल भी पढ़ने हैं, और 15.3 में आपके ये वाले क्वेश्चन ही पढ़ने हैं आपको, जिसमें ओनली सर्कल आए, जिसमें एरिया आए और सरकमफेरेंस आए, मतलब उसमें सेक्टर सेगमेंट नहीं आना चाहिए। चैप्टर नंबर जब भी पढ़ो ना आप, सेक्टर का फॉर्मूला और सेगमेंट का फॉर्मूला, ये वाले क्वेश्चन आपको नहीं पढ़ने, सेक्टर और सेगमेंट वाले फॉर्मूले वाले क्वेश्चन आपको नहीं पढ़ने। इसके रिलेटेड अगर कोई एग्जाम्पल भी है ना तो एग्जाम्पल भी तैयार करना है जिसके अंदर सेक्टर नहीं आना चाहिए, सेगमेंट नहीं आना चाहिए, ये हट गया कोर्स से आपके। अब चैप्टर नंबर 16, इसमें एक तो चेंज वाले क्वेश्चन आपको नहीं पढ़ने, और एक आपको नंबर ढूंढना कि पहले थे 8, अब हो गए, आ, मतलब पहले 8 क्यूब थे, उससे एक बड़ा क्यूब बना दिया, ऐसे क्वेश्चन आपको नहीं पढ़ने। और नंबर भी नहीं पढ़ना है कि पहले यहाँ पर एक दीवार है, दीवार मतलब जो भी वॉल है उस वॉल में कितनी ब्रिक्स लगेगी या कितने कुछ नंबर फाइंड करने हैं, तो नंबर वाले क्वेश्चन, चेंज वाले क्वेश्चन आपको नहीं पढ़ने हैं। और आपको कोण भी नहीं पढ़ना है, कोण चेंज वाला क्वेश्चन होता है ना, पहले क्यूबॉइड था अब क्यूब बन गया, या पहले क्यूबॉइड था तो अब आपके सिलेंडर बन गया, ऐसे क्वेश्चन भी आपको नहीं पढ़ने हैं। जिसमें नंबर फाइंड करने हैं वो वाले क्वेश्चन भी आपको नहीं पढ़ने हैं। देखो मेरे हिसाब से आपको सबसे बेस्ट है कि आप सारे फॉर्मूले रट लो, क्योंकि एक क्वेश्चन आपके 5 नंबर का जो आएगा, 5 मार्क का, वो आपके ओनली फॉर्मूले का ही आएगा। अगर इसमें से कुछ भी ना पढ़ो ना, फॉर्मूले जरूर रट लेना भाई, मेन फॉर्मूला है। अगर ये तो मैंने बता दिया कि ये ये आपको पढ़ने हैं, और फॉर्मूले ज्यादा ध्यान देना भाई, अगर ये नहीं भी पढ़ोगे ना मुश्किल से दो नंबर कटेंगे आपके। इससे अच्छा है आप फॉर्मूले रट लो, याद कर लो, फॉर्मूले मेन है। इस चैप्टर के भी फॉर्मूले और इस चैप्टर के भी फॉर्मूले, इन दोनों चैप्टरों के फॉर्मूला का एक आएगा टेबल, वो टेबल तैयार करना है, पक्का आएगा फाइव मार्क्स का फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। आप मॉडल पेपर देख लेना, मॉडल पेपर में आपके दे रखा है, उसके हिसाब से चलना है आपको। फिर आते हैं हम चैप्टर नंबर 17, 18 और 19 में आते हैं। तो चैप्टर नंबर 17 में बस एक पॉइंट हटा है, मोड। मोड आपको नहीं पढ़ना है, तो क्या पढ़ना है, ये सारी एक्सरसाइज पढ़नी है, लेकिन इतना मत पढ़ना, आप नॉर्मल बताता हूं आपको। मीन और मीडियन ये दोनों आपको ग्रुप वाले आने चाहिए, ग्रुप वाले आने बहुत जरूरी है। और दूसरा है भाई आपके पी का वैल्यू फाइंड करना, जो कि आपके एक्सरसाइज नंबर 17.2 में है, वो वाले क्वेश्चन है ना, तो वो वाले आप तैयार कर लेना भाई। चैप्टर 18 पूरा पढ़ना पड़ेगा, उसमें से कुछ भी हटा नहीं है, चैप्टर 18 पूरा पढ़ना पड़ेगा आपको। अब आते हैं लास्ट यूनिट है, फाइनल यूनिट चैप्टर 19। इसमें आपके वो होता है ना ए और बी वाला, ए और बी के बीच का डिस्टेंस इतना दे रखा है, एक फर्स्ट फर्स्ट पेज पर ही दे रखा है ए और बी वाला, तो वो क्वेश्चन आपके नहीं आएगा क्योंकि उसके अंदर आपके एस एन का फॉर्मूला लगता है और एस एन आपके है ही नहीं, तो ये क्वेश्चन आने के चांस है नहीं। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। ये था टोटल आपका जो भी कोर्स है ना, मैंने बताया है क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, ये मैंने बता दिया। किसी भी एक्सरसाइज में कोई डाउट है ना तो प्लीज कमेंट करें। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें। बहुत बहुत धन्यवाद भाई आप सबका हमारे साथ जुड़ने के लिए।